नमस्कार शराब घुटाला पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुनाओगा दो साल से बीजेपी की सारी एजनसीज कई रेड मार चुकी हैं कई लोगों को गिरफतार कर चुकी हैं लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर भ्रष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोडों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई ये है कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चन रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल लो अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोप लगाके फरजी समन भेज़के ये मुझे बड़नाम करना चाहते है मेरी इमानदारी पर चोट करना चाहते है इन्होंने मुझे समन भेज़े है मेरे वकीलोंने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानोनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानूनी है क्या मुझे एक गैर कानूनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानूनी रूप से सही समन आएगा तो मैं पूरा सहयोग करूँगा बीजेपी का मकसद जाच करना तो है ही नी इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभा चुनाव के पहले इन्होंने मुझे समन भेजा है क्यूँ इस जांच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझे क्यू बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया CBI ने मेरे को आठ महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोगसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो BJP का मकसद कोई पूश्टाच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूश्टाच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो और उसे गिरिफ्तार कर लो ताकि मैं लोगसभा चुनाव में प्रचार ना करपाऊ आज BJP भ्रश्चाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम E.D. और C.B.I. का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के निताओं को तोड़के BJP में शामिल करवाने के काम किया जा रहा है एक नहीं, दो नहीं, कितने उधारन है जहां किसी पार्टि के निता के खिलाफ E.D.I. C.B.I. के मामले चल रहे थे या उन पे गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो ने था BJP में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाल दिये गए तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफद अफद अगर दिये जाते है पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई ब्रष्टाचार नहीं किया अगर हमने जड़ा सा भी गलत काम किया होता तो दूसरे ब्रष्टाचारी नेताओं कि तरह आज भी हम बीजेपी में शामिल हो चुके आए तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेताओं को जेल में डाल के और भ्रष्टाचारियों को अपनी पार्टी में शामिल करवा के ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता यह क्या चल रहा है यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है यह हमारे जंतंत्र के लिए बहुत गलत है